देश आज 72 गणतंत्र दिवस मना रहा है इस मौके पर PM नर्यंदर मोदी ने देश वासियों को बढ़ाई दी PM मोदी के साथ साथ कई नेताओं ने भी गणतंत्र दिवस की बढ़ाई दी है गणतंत्र दिवस पर होने वाली परेड में देश की सेना की ताकत की जलक देखने को मिलती है इस बार गणतंत्र दिवस के मौके पर राफेल विमान को भी परेड में शामिल किया गया इसके साथ ही T-90 टेंकों और सुकई 30M के आये लड़ाको भी प्रदर्शन का हिस्सा रहें इससे पहले PM नरेंदर मोदी ने एक ट्यूट के माध्यम से कहा देश वासियों को गणतंत्र दिवस की डेरोशुप कामना है जय हिन परेड छेर्मनी की शुरुवात प्रदान मंत्री नरेंदर मोदी ने नेशनल मेमोरियल वार पर शद्धान जली देने के साथ की इस बार परेड को लेकर विशेश तैयारिया की गई कुरोना वाइरस के चलते परेड काफी अलग अंदाज में हुई राट पर पर हुई परेड में हमेशा की तरह सेनी ताकत, साथकरतिक विवित्ता और सामाजिक समरस्टा की जलक दिखाई दी हलकि मार्चिंग दलो और जवानों की संक्या कम रही वही इस बार जाहकिया भी कम रखी गई परेड में हर साल शामील होने वाले लोगों की संक्या में भी कमी कर दी गई यहां संक्या लगभग एक दशमलो एक पांच लाक लोगों से गटकर 25,000 की गई है इस बार प्रदानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बहुत्तर वे गणतंत्र दिवस समारों के लिए खास तरह की पगड़ी का चुनाव किया और उनकी एक खास पगड़ी चर्चा का विशेप बनी रही उन्होंने इस बार गुद्रात के जामनगर की खास पगड़ी पहनी न्यूजेजनसी एनाई के मुताबिक जामनगर के शाही परिवार की तरफ से एसी पगड़ी उन्हें तवफे में दी गई थी पीएम मोदी हर साल गणतंत्र दिवस पर अलग तरह की पगड़ी पहने नजर आते हैं पिछले साल उन्होंने बंदनी पहनी थी जो कमर तके केसर या रंग की पगड़ी में पीला रंग भी समाईत था 2015 से लेकर अब तक हर साल गणतंत्र दिवस पर मोदी खास तरह की पगड़ी पहने दिके हैं